Hello everyone, my name is Meet and you are watching Technical Government Job All Over India YouTube channel. आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, जहां पे हम बात करने वाले हैं पोस्ट ऑफिस जीडीएस रिजल्ट के बारे में, कितनी कट ऑफ आपकी इसमें रहने वाली है, कैसे आपका यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है, कम परसेंटेज वालों का भी यहाँ पे सिलेक्शन होने वाला है। बिल्कुल सही सुना आपने, कम परसेंटेज वालों का यहाँ पे सिलेक्शन कैसे होने वाला है वो भी आपको यहाँ पे बताने वाली हूँ। बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ आपके लिए यहाँ पर निकल कर आ चुकी है, खास तौर पर वो कैंडिडेट जिनकी कम परसेंटेज है। तो हर चीज़ को हम यहाँ पे डिटेल में कवर करने वाले हैं। आपने वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखना है ताकि आपके सारे डाउट्स यहाँ पे क्लियर हो जाए। एंड अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, इसी तरीके से चाहते हैं हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुँच जाए, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना ताकि हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुँच जाए। बाकी इसके अलावा और को काफ़ी सारे डिपार्टमेंट है जिनकी वैकेंसीज आउट हो चुकी हैं। आप अपनी क्वालिफिकेशन, सिटी या फिर डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंगली हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.clory.com, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, विजिट करके इन्फॉर्मेशन लेकर वहां पर आप उन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए बात करेंगे India post office GDS result के बारे में। खास तौर पे कम परसेंटेज वालों के बहुत सारी उनकी इंक्वायरीज थी कि यहाँ पर हमारी सिलेक्शन जो है वो कैसे होने वाली है, क्या गुड न्यूज़ आपके लिए यहाँ पर निकल कर आ चुकी है, उस गुड न्यूज़ के बारे में भी हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। खासतौर पे कम परसेंटेज के लिए किस तरीके से आपको अपना रिजल्ट चेक कर लेना है इस बार, वो भी आपको यहाँ पे बताने वाली हूँ। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना ताकि आपके सारे के सारे डाउट्स यहाँ पर क्लियर हो जाए। सबसे पहले चलते हैं हम ऑफिशियल वेबसाइट पर, वहाँ पर चलकर सारी चीज़ें डिस्कस करते हैं। आप देख सकते हैं सबसे पहले हम आ चुके हैं सीधा ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि इंडिया पोस्ट जीडीएस की वेबसाइट है। आप देख पा रहे हैं जीडीएस ऑनलाइन एंगेजमेंट, ठीक है। तो सबसे पहले जैसे आप सब जानते हैं कि जो आपका करेक्शन फॉर्म है वो ओपन किया गया था पहले 17 तारीख से 19 तारीख तक, ताकि जो आपकी जो भी मिस्टेक हुई है उसको आप एडिट कर पाएँ। इसी के साथ साथ अगर आपके फॉर्म में कुछ भी मिस्टेक हुई है उसको आप तरीके से एडिट कर पाएँ। तो जिसका जो रिजल्ट डेट है वो भी पहले अनाउंस कर दी गई थी कि फेबररी के थर्ड या फोर्थ वीक में आपका रिजल्ट आ जाएगा। लेकिन अब रिजल्ट के रिगार्डिंग काफ़ी यहाँ यहाँ पे चेंजेस हो चुके हैं। रिजल्ट की डेट यहाँ पे भी चेंज कर दी गई है। सबसे पहले अगर बात करें यहाँ पे ईमेल के बारे में, बहुत सारे कैंडिडेट के कमेंट्स आ रहे थे कि हमें ईमेल भी आया है। बिल्कुल आया है ईमेल, मुझे भी आया है। वो ईमेल इसके रिगार्डिंग था कि जो इन्होंने जो अगेन विंडो ओपन की थी पच्चीस और छब्बीस तारीख के लिए सिर्फ की गई थी, जो अब बंद हो चुकी है। उन्होंने इसलिए की थी कि जो आपकी मिस्टेक हुई है, कुछ भी फॉर्म में आपने चेंजेस करने हैं, जैसे कि काफ़ी सारे कैंडिडेट हैं वो उसमें पोस्ट गलत, पोस्ट प्रेफरेंस उनकी गलत हो गई है या मार्क्स जो है वो गलत भर देते हैं, तो उसके वे के लिए वो है वो ओपन की गई थी। तो उसके लिए भी जो है लास्ट डेट ओवर हो चुकी है, ठीक है। तो उसके लिए आप सही कर सकते थे ताकि जो जेन्युइन पर्सन है, जिनके जेन्युइनली इतने मार्क्स हैं, उनको यहाँ पे कंसीडर किया जा सके। ध्यान से समझिए इस बात को। उससे क्या होगा कि कट ऑफ जो है वो ऑटोमेटिकली कम जाने वाली है। कैसे कम जाने वाली है वो आपको यहाँ विद प्रूफ मैं दिखाने वाली हूँ किस तरीके से, क्योंकि अगर हम यहाँ पे प्रीवियस ईयर की बात करें, जो प्रीवियस ईयर में क्या हुआ था, काफ़ी सारे कैंडिडेट थे जिन्होंने अपनी परसेंटेज गलत भर दी थी, जिसके कारण हाई कट ऑफ गई थी। काफ़ी सारे कैंडिडेट है वो शॉक्ड हो गए थे कि यहाँ पे इतनी ज़्यादा कट ऑफ कैसे जा सकती है। वो किस लिए हुआ था, क्योंकि कम परसेंटेज वालों की वहाँ पे चांसेस नहीं आए थे, क्योंकि जो ऐसे कैंडिडेट है जिन्होंने परसेंटेज गलत भर दी थी उनकी वजह से वो लिस्ट जो है वो भर चुकी थी। कट ऑफ जो है इसके लिए ज़्यादा गई थी। जो लास्ट टाइम वैकेंसीज आई थी thirty eight thousand nine hundred twenty six vacancies, ठीक है। तो काफ़ी सारे कैंडिडेट ने मार्क्स उस टाइम गलत फिल कर दिए थे, इसीलिए ऑटोमेटिक जो कट ऑफ है वो ज़्यादा गई थी। तो रिजल्ट इसीलिए आपका जो है वो डिले हुआ था, ताकि सही कैंडिडेट जो है उनको अपॉर्चुनिटी मिल सके, ताकि जो जिनकी इस बार मार्क्स जो कम है उनके यहाँ पे कट ऑफ डेफिनेटली यहाँ पे ज़्यादा जाने वाली है, क्योंकि यहाँ पे दो बार तो विंडो ओपन की गई है ताकि जो कम परसेंटेज वाले हैं उनके भी यहाँ पे उनको ज़्यादा कंसिडर किया जा सके, या मैं बोलूँ जेन्युइन पर्सन को यहाँ पे कंसिडर किया जा सके। तो डेफिनेटली इस बार कम कट ऑफ वालों को भी, कम परसेंटेज वालों को भी मौका मिलने वाला है। बाकी इसका लेटेस्ट अपडेट नेक्स्ट आने वाला है, जब भी आएगा मैं आपके लिए वीडियो लेकर आऊँगी। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। नेक्स्ट अपडेट में मिलेंगे। Thanks for watching.